तो ITI छात्रों के लिए रेलवे की तरफ से एक बड़ी खुशखबरी निकल चुकी है। जी हाँ, रेलवे का नया अप्रेंटिसशिप आ चुका है। अगर आप ITI पास आउट हैं तो ये मौका बिल्कुल मत छोड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर 3115 सीटों पर छात्रों की बम्पर भर्ती होने वाली है। इस पूरे अपडेट के ऊपर हम लोग आगे वीडियो में विस्तार से बात करेंगे कि इसके अंतर्गत कौन-कौन ट्रेड के छात्र अप्लाई कर पाएंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, सिलेक्शन किस तरह से होंगे। तो वीडियो में आगे बने रहिएगा और जल्दी से हमारे इस यूट्यूब चैनल Anandji Educator को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इन फ्यूचर भी इसके रिगार्डिंग अपडेट मिलती रहे। देखते हैं रेलवे की तरफ से कुछ इस तरह का ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकल करके आ रहा है। ये वैकेंसी ईस्टर्न रेलवे की तरफ से निकल करके आ रही है, जिसका लोकेशन कोलकाता रहने वाला है। यानी कि इसके अंतर्गत जो आपकी ट्रेनिंग होगी वो कोलकाता एरिया के आसपास करवाई जाएगी। ये एक अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है जिसमें ITI पास आउट छात्र आवेदन कर सकते हैं। अब बिना समय गवाए हम लोग बात करेंगे कि इस वैकेंसी को अप्लाई करने का जो डेट है वो कब से शुरू हो रहा है। तो जो ओपनिंग डेट है वो आप देख सकते हैं 30 सितंबर 2022 है। 30 सितंबर 2022 से आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इस वैकेंसी को अप्लाई करने का जो क्लोजिंग डेट है, जो आखिरी डेट है, वो 29 अक्टूबर 2022 होने वाला है। 29 अक्टूबर 2022 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आपको क्लियर हुआ। अब हम लोग आगे बात करेंगे कि किस किस डिवीजन में कितने नंबर ऑफ पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है और किस किस ट्रेड को मौका दिया गया है। तो सबसे पहले आप देखिए हावड़ा डिवीजन का जिक्र है और हावड़ा डिवीजन में आप देख सकते हैं किन किन ट्रेडों को मौका दिया गया है, उन सभी के नाम यहाँ पे दिए गए हैं और किस ट्रेड में कितनी वैकेंसी आई हुई है उसका जिक्र इस वाले कॉलम में किया गया है। साथ ही मैं आपको एक बात की जानकारी यहाँ पे दे दूं कि हर एक डिवीजन में एसटी, एससी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वाले छात्रों को यहाँ पर जो सीट में है, ये नीचे सीट दिया गया है ना, इसमें आपको आरक्षण दिया जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको यूआर के अंदर यानी कि अनरिजर्व के अंतर्गत यहाँ पर आवेदन करना होगा, जिसके लिए भी आप देख सकते हैं अच्छी खासी सीटों पर वैकेंसी आई हुई है। हावड़ा डिवीजन की अगर हम लोग बात करें विस्तार से तो फिटर के लिए, वेल्डर के लिए, mechanic motor vehicle, mechanic diesel, machinist, carpenter, painter, lineman, wireman, refrigeration and air conditioning, electrician, mechanic maintenance, tool maintenance, इन सभी को मिला करके कुल आप देख सकते हैं कि छह सौ उनसठ सीटों पर यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है। नीचे आप देखिए छह सौ उनसठ सीटों पर यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है, जो, जो कि एक बम्पर वैकेंसी है। और अगर आप ITI पास आउट हैं तो ज़रूर आप अप्लाई कीजिएगा। इसके अलावा जो लिलुआ वर्कशॉप है, अगला डिवीज़न हमारे सामने है लिलुआ वर्कशॉप का, वहां पर भी आप देख सकते हैं अलग-अलग ट्रेडों को मिला करके कुल 612 सीटों पर वैकेंसी आई हुई है। अगला डिवीज़न जो हमारे सामने आ रहा है वो है सियालदा डिवीज़न, और सियालदा डिवीज़न में भी आप देखेंगे कि अलग-अलग ट्रेडों को यहाँ मौका दिया गया है और कुल मिलाकर के यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि 440 सीटों पर कुल वैकेंसी आई हुई है।
अगला डिवीज़न हमारे पास आप देख सकते हैं कांचरपाड़ा वर्कशॉप है और यहाँ पर भी कुल मिलाकर के नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि अप्रॉक्स नियरली 200 के करीब इसमें भी वैकेंसी आई हुई है। अलग-अलग डिवीज़न को आप देखिए और अपने नज़दीकी लोकेशन के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर टारगेट कीजिए कि आपका सबसे नज़दीकी कौन पड़ेगा और उसी डिवीज़न के लिए आप अप्लाई कीजिएगा। जैसे कि अगला मालदा डिवीज़न है, मालदा डिवीज़न में भी आप देख सकते हैं अलग-अलग ट्रेडों को मिला करके 138 सीटों पर वैकेंसी आई हुई है। साथ ही आसनसोल डिवीज़न का भी जिक्र यहाँ पर है। आसनसोल डिवीज़न यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि कुल 412 सीटों पर वैकेंसी आ रही है। अगला डिवीज़न यहाँ पर हमारे सामने है जमालपुर वर्कशॉप और यहाँ पर भी अलग-अलग ट्रेडों को मिला करके 600 प्लस वैकेंसी आ रही है। तो अलग-अलग डिवीज़न में अलग-अलग सीटों पर वैकेंसी है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो आपका सबसे नज़दीकी लोकेशन होगा उसके अकॉर्डिंग आपको डिवीज़न का चुनाव करना है। साथ ही जिस भी डिवीज़न में आपका सबसे ज़्यादा सीट है, जैसे मान लीजिए यहाँ हम लोग वेल्डर देख रहे हैं, वेल्डर में देखिए 218 सीटों पर यहाँ वैकेंसी है, तो 218 तो बहुत ज़्यादा सीट होता है। तो इस तरह से आपको टारगेट करना है, जहाँ पर अधिक सीट होगा वहाँ पर आपकी ज्वाइनिंग होने की संभावना है वो भी ज़्यादा होगी। बात करेंगे रिजर्वेशन के बारे में। यहाँ पर मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि एससी, एसटी और ओबीसी वाले छात्रों को यहाँ पर सीटों में आरक्षण दिया जाएगा, रिजर्वेशन दिया जाएगा और अनरिजर्व जनरल वालों के लिए भी यहाँ पर अच्छा खासा व्यवस्था किया गया है। नीचे की तरफ बात करेंगे लोग एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। आप देख सकते हैं यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस का जिक्र है, जिसमें सबसे पहले हम लोग एज के बारे में चर्चा करेंगे कि इसके अंतर्गत आपकी एज क्या होनी चाहिए। तो जो आपकी एज है वो 15 साल से 24 साल के बीच होनी चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे। इस कंडीशन में अगर आप एस टी, एस सी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज में 5 साल की छूट मिलेगी और अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको 3 साल का एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। फिजिकल रूप से जो दिव्यांग हैं यानी कि जो पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आते हैं उनको एज में यहाँ पर 10 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके साथ साथ नीचे की तरफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन का भी जिक्र है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि टेंथ क्लास आपका पास होना अत्यंत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, और इसके साथ साथ आपका ITI पास आउट होना भी चाहिए। ये दो चीज़ आपको होना चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाइएगा। टेंथ क्लास में, ये जो टेंथ क्लास है इसमें इसमें आपका मिनिमम 50% मार्क्स होना ज़रूरी है। अगर आपका 50% मार्क्स से कम है टेंथ में तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल फिर नहीं रहोगे। ITI की बात करें तो अगर आप एनसीवीटी से पास आउट हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं, एससीवीटी से पास आउट हैं तो भी इसके अंतर्गत आप एलिजिबल हैं और अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ साथ अगर आप एट क्लास पास किए हुए हो तो एट क्लास वाले अगर वेल्डर से किए हुए हैं, सीट मेटल से हैं, लाइनमैन से हैं, वायरमैन से हैं, कारपेंटर से हैं और पेंटर से हैं तो भी इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप एट क्लास पास के साथ साथ अगर आपके पास इन ट्रेड से ITI का सर्टिफिकेट है तो। साथ ही यहाँ पर हम लोग नीचे देख सकते हैं मेडिकल फिटनेस का भी जिक्र है कि मेडिकल फिटनेस इसके अंतर्गत क्या रहनी चाहिए, वो आप यहाँ पर विस्तृत रूप से पढ़ सकते हैं। मूड ऑफ सिलेक्शन, इसके अंतर्गत आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो यहाँ पर ना ही किसी तरह का आपका एग्जाम लिया जा रहा है, ना ही किसी तरह का यहाँ पर आपका इंटरव्यू लिया जा रहा है। जी हाँ, ना ही एग्जाम होगा, ना ही आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ पर आपका मेरिट बेसिस पर सिलेक्शन होगा। जो भी आपका ITI और टेंथ इन दोनों को मिला करके जो परसेंटेज बनेगा उसके आधार पर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। अब यहाँ थोड़ा सा इसको मैं विस्तार से आपको समझाना चाहूँगा कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर किस तरह से होगा। तो देख सकते हैं टेंथ में मान लीजिए अगर आप 80.58% लेकर के आते हैं और ITI में 91.68% लेकर के आते हैं तो इन दोनों को जोड़ करके दो से भागा कर दिया जाएगा और जितना परसेंटेज आपका यहाँ बनेगा उसी से आपका मेरिट में सिलेक्शन किया जाएगा। इसके साथ साथ आप नीचे देख सकते हैं कि एप्लीकेशन फ़ी का भी जिक्र किया गया है यहाँ पर है, जो कि मात्र सौ रुपये है। मात्र सौ रुपये में आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो पाइएगा और फॉर्म फ़ी भर पाइएगा। अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं, S T S C candidate हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको किसी भी तरह का पैसा नहीं लगने वाला है। ये जो फ़ी है वो केवल ओबीसी और जनरल वाले छात्रों के लिए रहने वाला है। How to apply, apply कैसे करें, तो अप्लाई करने के लिए मैंने बताया आपको कि 30 सितंबर से आपका ये फॉर्म चालू हो रहा है। 30 सितंबर से ये फॉर्म चालू हो रहा है। मैं कोशिश करूंगा कि 30 सितंबर के बाद इसके ऊपर एक वीडियो लेकर के आ जाऊं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। लेकिन फ़िलहाल के लिए जो यहाँ पे जानकारी दी गई है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर ही जा कर के आपको आवेदन करना होगा। साथ ही आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स इसमें अपलोड करना है उसका भी जिक्र यहाँ पर किया गया है। कौन-कौन से फोटोग्राफ स्कैन करने हैं, सिग्नेचर स्कैन करना है, ITI का सर्टिफिकेट चाहिए, टेंथ का सर्टिफिकेट चाहिए, जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, या आप अगर पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आते हैं तो वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सारे सर्टिफिकेट का जिक्र यहाँ पर किया गया है और फॉर्म भरने की जो वीडियो होगी वो मैं पक्का आप लोगों के लिए लेकर के आ जाऊंगा। How to apply, apply कैसे करना है इसके लिए मैं वीडियो आप लोगों को अवेलेबल करवा दूंगा, टेंशन मत लीजिएगा। हेल्प डेस्क आप देख सकते हैं, अगर किसी भी तरह की दिक्कत रही तो आप यहाँ पर इन लोगों को हेल्प डेस्क पे सपोर्ट मांग सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरह से कुछ फॉर्म है और नीचे की तरफ भी कुछ जानकारियाँ दी गई हैं, कुछ फॉर्म दिया गया है। इन सभी फॉर्म्स को आपको भरना है, क्या करना है, कैसे करना है, उसकी पूरी की पूरी चर्चा जो हम लोग जल्द ही करेंगे जैसे ही फॉर्म आपका एक्टिव होगा। फिलहाल के लिए इतना आप लोग ध्यान में रखिए कि आपको इस वैकेंसी को भरना है और जिस भी डिवीज़न में आपके ट्रेड की सबसे ज़्यादा सीट है या जो आपका सबसे नज़दीकी लोकेशन है, सबसे सामने है, उसमें आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा, उम्मीद है आप लोगों को आज की इस वीडियो से खुशी हुई होगी, क्योंकि रेलवे से तो अप्रेंटिसशिप सभी लोग करना चाहते हैं। यहाँ पर जो आपका लोकेशन है वो कोलकाता रहेगा, तो ईजिली आप यहाँ पर ट्रेनिंग ले सकते हैं और एक साल के अंतर्गत आप यहाँ पर अप्रेंटिसशिप करके अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट ले सकते हैं। और इन फ्यूचर अगर रेलवे की वैकेंसी आती है तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छा खासा जो है वो लाभ मिलने वाला है। तो I hope guys आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो जल्दी से इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आप किस स्टेट से हो। जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।